ये देखिए कितने करारे पापड़ बने हैं। अभी आप इसकी आवाज़ सुनना, है ना। तो ये हमने बहुत ही फटाफट बनने वाली रेसिपी है और इतने जल्दी ये पापड़ बनके तैयार हुए हैं। और होली पे तो पापड़ होने ही चाहिए। और जिसके लिए हमने लिया है एक कप sabudana है ये, और इसको सिर्फ इतना ही हमने फुलाना है कि अच्छे से भीग जाए और फूल जाए बस। वो दो घंटे में या डेढ़ घंटे में हो जाएगा। और इसमें एक कप पानी डाल के अभी हम इसको बारीक पीस लेंगे या थोड़ा हल्का दरदरा रख लेना। ये आपके ऊपर पूरा का पूरा डिपेंड करता है कि आप उसमें पापड़ में दाने चाहते हो या बिल्कुल चमकदार चाहते हो। अब ये जो मैंने एक कप पानी डाल के बिल्कुल अच्छे से पीसा है, ये बिल्कुल चमकदार पापड़ बन के तैयार होंगे। अभी चार कप पानी हमने इसमें डाल दिया है, तो टोटल लगा है हमारा पाँच कप पानी। और अभी इसको जो हमने बैटर तैयार किया है ये साबूदाने का, इसको हमने डाल देना है इसी कढ़ाई में, इस पानी में, और अभी इसको चला देंगे। और ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है, मतलब अभी ये देखना गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा तुरंत। और ये मैंने मीडियम फ्लेम पे ही किया है, आप भी मीडियम फ्लेम पे ही करना। और ये देखो अभी धीरे धीरे इसको चलाते चलाते और अच्छे से हमने इसको मिला लेना है, जो भी हमारा ये बैटर था साबूदाने का। और अगर आपने इसमें नमक डालना है तो आप अभी नमक भी ऐड कर सकते हो। अगर सेंधा डालना है तो सेंधा डाल सकते हो, अगर व्रत में खाने हैं तो। और अगर वैसे काला नमक डालना है तो वो भी डाल सकते हो। बट मैंने इसमें कोई भी नमक नहीं ऐड किया है, क्योंकि बगैर नमक के हम तब हमारा दिल करेगा व्रत में खाने का तो हम सेंधा फ्राई करने के बाद सेंधा नमक डाल के खाएंगे। और वैसे अगर हमारा खाने का मन करेगा तो फिर हमें इसमें काली मिर्च और काला नमक डाल के खाएंगे। और ये देखो ये अभी ये हमारा हो गया है। और फिर भी अगर इसको मतलब ऐसे आपको समझ में नहीं आए तो एक प्लेट में डाल लेना, ये जैसे डाल दिया है ये देखो अब ये थोड़ा सा कमी बाकी है बस इसमें। ये देखो अब ये जैसे इकट्ठा इकट्ठा जैसे होने लग जाएगा, इसका मतलब ये हो गया होगा, ऐसे मतलब पता चल जाएगा आपको। तो अब ये देखो इसको अभी हम चलाते जा रहे हैं थोड़ी सी देर चला के, और अभी एक बार और चेक करेंगे, ये बिल्कुल एक जगह स्थिर हो जाएगा। अभी हल्का सा जैसे हमने प्लेट में डाला तो वो थोड़ा सा फैल रहा था और तब ये बिल्कुल फैलना बंद हो जाएगा, इसका मतलब बिल्कुल हमारा तैयार हो चुका है। बस एक दो मिनट चला के, ज़्यादा नहीं चलाएंगे अभी, एक दो मिनट और चला के और फिर पता चल जाएगा। जिससे भी हम कड़छी से या जिससे भी हम इसको हिला रहे हैं ना, उसी से पता चल जाएगा। उस पे जैसे ये देखो हमारा हो चुका है, हमने बंद कर दिया है।
और जो कलर के पापड़ आपने बनाने हैं और वैसे ही आप बना लेना। अगर आपको बिल्कुल प्लेन बनाने हैं तो आप प्लेन बना लेना। ये देखो मैंने इसमें ये तीन कलर के मैं पापड़ बना रही हूँ, वाइट भी बना रही हूँ, ग्रीन भी बना रही हूँ और येलो भी। इसकी वजह ये है कि होली आने वाली है तो ये होली के लिए मैंने पापड़ बनाए हैं तो कलरफुल तो होना ही चाहिए होली में, इसलिए हमने Holi Special papad बनाए हैं तो कलरफुल बनाए हैं। और अभी बिछा ली हमने एक सीट और मैं अंदर ही सुखाने वाली हूँ इसको, क्योंकि मेरे यहाँ बैल्कनी नहीं है और अगर मैं नीचे सुखाने जाऊँगी तो बंदर बहुत हैं यहाँ पे, तो वो छोड़ने वाले नहीं हैं, इसलिए मैं अंदर ही खिड़की के पास इनको सुखा दूँगी। हल्की धूप भी आएगी और फ़ैन चला दूँगी, ये उसी में बहुत जल्दी सूख जाएंगे, इनमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो मैं ऐसे थोड़ा-थोड़ा सा रखते जा रही हूँ डो, तीनों कलर का ऐसे ही करूँगी, एक बार उस कलर का, एक बार उस कलर का। और ये धीरे-धीरे ये इतने सुंदर लग जाएंगे ना, ऐसे भी मतलब जो हमने बिछाया है ना, तब ये बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और खाने में तो ये इतने मस्त लग रहे थे, जैसे कि हम रेलवे स्टेशन जाते हैं या बस स्टॉप पे जाते हैं, उधर वो पापड़ वाले भैया आते हैं जो बिक्री करते हैं ना, सेम वो टेस्ट आ रहा था इनमें। मतलब इतना मज़ा आ रहा था ना खाने में, बहुत ही ज़्यादा। और बस आपके अगर जैसे अंदर आपने सुखा रहे हो तो दो दिन तो लग ही जाएंगे। अब फ़ैन चला देना, मैंने बीच में फ़ैन भी बंद कर दिया था, फ़ैन भी नहीं चलाया था क्योंकि मुझे टाइम नहीं था, मैं इधर उधर थोड़ा सा भागा दौड़ी में थी तो टाइम नहीं था, तो भी लेकिन ये सूख गए थे, बहुत ही अच्छे सूखे दो दिन में। तो ये देखो ऐसे ही हम रखते जा रहे हैं और फैलाते जा रहे हैं। जितना बड़ा आपने पापड़ करना है आप उतना बड़ा पापड़ कर लेना। और इसमें एक कप बैटर में ना, एक कप साबूदाने में, सॉरी एक कप साबूदाने में मतलब बहुत सारे पापड़ बनके तैयार हो जाएंगे, बहुत सारे, करीब 200 के करीब पापड़ बनके ये तैयार हो जाएंगे। और फिर इसको एयर टाइट कंटेनर में आपने भर लेना है। तो ये देखो ये हो गए पूरे। अभी धीरे धीरे और भी ऐसे ही पूरे फैला देंगे हम। और ये देखो सूखने के बाद का मैं दिखाती हूँ। ये देखो इसमें मेरा ना फिंगर्स यूँ की यूँ दिख रही है, मतलब ये इतने कांच जैसे हो चुके हैं, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट। ये देखो जैसे जो हमने बिछाए और फिर ये सूखने के बाद ये दो दिन का रिजल्ट मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। और अभी एक बार मैं फ्राई करके भी दिखाऊंगी। अगर आप लोगों को ये पापड़ पसंद आए हैं तो प्लीज़ चैनल पे जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना और शेयर करना, ताकि आपकी फैमिली फ्रेंड भी इसको बना सके फटाफट। और बहुत ही इजी रेसिपी है। तो ऐसे अभी हमने ये फ्राई किया और अब इस पर हमने नमक और काला नमक और काली मिर्च डाल के जो खाया है इस पर, जो ये इतने यमी लगे ना।
तो ये देखिए, और पापड़ आलू के चिप्स की मैंने रेसिपी पहले भी डाल रखी है, वो वीडियो भी आप लोग ज़रूर देखना। तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं। हर हर महादेव।